नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही एक और थाली की रेसिपी और इसमें मैंने इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें बनाई है, खाने में तो अच्छी ही लगती है, साथ ही साथ ये हेल्दी है। देख सकते हैं इसमें ना मैंने दाल बैंगन बनाया है, ये मिर्ची प्याज फ्राई बनाया है, रोटी बनाई है, चावल और ये मिर्ची का अचार। ये सारी चीज़ें बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे दाल बैंगन। हमेशा दाल तो बनाते ही रहते हैं। तो देख सकते हैं गैस को ऑन कर ले और यहाँ पर ना मैंने एक कप मसूर दाल को ना भिगो के रख दिया था दस से पंद्रह मिनट के लिए। तो ये कुकर में डाल देंगे। एक गिलास पानी डालकर कुकर का ढक्कन देते हुए दो से तीन विसल यानी कि दो से तीन सीटी आने तक पका लेंगे। जैसे ही पक जाए, पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए, उसके बाद ही ढक्कन को खोलना है और आप देख सकते हैं दाल अच्छे से पक गई है। देखिए बस इस तरह से ही होनी चाहिए और देख सकते हैं ये अच्छे से पक गई है। तो अब हम दाल बैंगन बनाना शुरू करते हैं और ये दाल बैंगन का कॉम्बिनेशन इतना बढ़िया है ना, तो उसके लिए गैस को ऑन कर ले, कढ़ाई रख दे और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच भरकर तेल, जैसे गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच राई, इसी के साथ चुटकी भर हींग डाल देंगे, एक कटा हुआ प्याज, दो से तीन लहसुन की कलियों को काट कर डाल दे और दो हरी मिर्ची काट कर डाल दे। इसे आपको थोड़ा सा ही भूनना है, प्याज को एकदम लाल नहीं करना है, बस प्याज का कच्चापन दूर हो जाए और थोड़ा सा हल्का सा ये गुलाबी हो जाए। देखिए इस तरह से। तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे एक कटा हुआ टमाटर और इसे भी हम एक से दो मिनट तक भून लेंगे ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद ना यहाँ पर ना मैंने दो से तीन बैंगन ले लिए थे, इसे मैंने अच्छे से पानी से वॉश करके लंबा काट लिया था। तो बस ये डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढककर धीमी आंच पर लगभग तीन से चार मिनट तक पकाएंगे ताकि बैंगन अच्छे से पक जाए, हल्का सा क्रिस्पी भी हो जाए। देख सकते हैं तीन से चार मिनट हो गए और बैंगन देखिए क्रिस्पी भी हो गया और अच्छे से पक भी है। तो एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक। फिर भी मसाले और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। अब ये पकी हुई दाल इसके अंदर ऐड कर देनी है और इसे अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे, देखिए ये दो ग्लास जितना पानी मैंने इसके अंदर डाल दिया है, क्योंकि दाल है ना वो सोक करती है, तो बस दो ग्लास जितना पानी डाल दे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से। और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे आपको पकने देना है तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए। अच्छे से उबाल आएगा, अच्छे से ये पकेगी। और देखिए अब इसके अंदर मैं ऐड करें आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, थोड़े से धनिया के पत्ते और इसे मिक्स करते हुए इसे हम और पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो गए हैं और ये दाल बनकर तैयार है। आपने देखा ही बढ़िया से दाल बनी है, अच्छे से इसकी कंसिस्टेंसी भी देख लीजिए। और ये दाल बैंगन का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है, चाहे आप इसे रोटी के साथ ले, पराठों के साथ, राइस के साथ या फिर ऐसे ही इसे खा सकते हैं। बहुत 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 ही अच्छी लगती है। तो ये दाल बैंगन बनकर तैयार है। चलिए बनाते हैं ये मिर्ची प्याज फ्राई। ये भी इतना टेस्टी लगता है ना रोटी पराठों के साथ। उसके लिए देखिए आपको भावनगरी मिर्ची ले लेनी है और ये मोटी मिर्ची भी कहते हैं कई जगह पर, ये तीखी नहीं होती है। इसे पानी से वॉश करके डंठल को काट कर इसे चार टुकड़ों में इस तरह से लंबा काट लेना है। उसके बाद गैस को ऑन करके पैन रख देना है। इसके अंदर हम ऐड करेंगे एक चम्मच भरकर तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाए ना तो इसके अंदर हम ऐड करेंगे दो प्याज इस तरह से लंबे कट किए हुए। और प्याज को ना अच्छे से भूनना है, हल्का सा ये लाल हो जाए ना तब तक। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ना प्याज को इस तरह से मिक्स करते जाए और इसे भून लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे अच्छे से मिक्स करती जा रही हूँ और धीरे धीरे देख सकते हैं प्याज का कलर भी चेंज होता जा रहा है और साथ ही साथ इसका कच्चापन भी दूर हो रहा है। देखिए अब है ना इस तरह से प्याज हो गया हल्का सा गुलाबी। तो अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे ये मिर्ची और मिर्ची को ऐड करने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और जब इसे हम ढककर पकाएंगे ना तब प्याज हल्का हल्का क्रिस्पी हो जाएगा तो और भी अच्छा लगता है। तो देखिए मिर्ची को इस तरह से मिक्स करने के बाद इसे ढककर हमें धीमी आंच पर तकरीबन चार से पाँच मिनट पकाना है। बीच बीच में हम चेक भी करते रहेंगे। तो यहाँ पर तकरीबन दो मिनट हो गए हैं तो ढक्कन को हटाकर एक बार बीच बीच में आपको इसे मिक्स भी करते रहना है ताकि चारों तरफ से ये अच्छे से पके। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याज है ना वो क्रिस्पी होना शुरू हो गया और मिर्ची भी पकना शुरू हो गई है। इसे ढककर हम और पकाएंगे, टोटल चार से पाँच मिनट लगेंगे इसे पकने में। यहाँ पर आप देख सकते हैं और दो से तीन मिनट हो गए हैं और ये देख देखिए अच्छे से दोनों ही पक गए हैं। तो इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक, इसी के साथ ना एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और ये जो मोटी मिर्च है यानी कि भावनगरी मिर्च, ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है, आप इसे आराम से खा सकते हैं। अच्छे से मिक्स करते हुए लगभग इसे हमें और एक से दो मिनट तक पकाना है ताकि सारे मसाले अंदर तक चले जाए, अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने इसे पका लिया है। अब इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ नींबू का रस। एक नींबू का रस डाल दीजिए, इतनी चटपटी मिर्ची लगती है ना ये प्याज मिर्ची इतना टेस्टी लगता है ना। तो यहाँ पर देखिए नींबू का बीज थोड़ा सा आ गया तो इसे हम हटा लेंगे और इसे हम एक बार अच्छे से मिला लेंगे। तो ये प्याज मिर्ची फ्राई बनकर तैयार है, जो इतनी टेस्टी लगती है ना। इसे रोटी पराठों के साथ आप ले सकते हैं या कभी आपने दाल चावल बनाया तो साइड में बना लीजिए, ये बहुत ही अच्छा लगता है। चलिए अब बना लेते हैं राइस एकदम खिले खिले और बहुत ही टेस्टी, जो बैंगन दाल के साथ सभी के साथ बहुत अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये ले लिए एक कप चावल। ये मैं छोटे चावल इस्तेमाल किए हैं आज, आप चाहे तो जो आपके घर पर आप यूज़ करते हैं वो आप चावल ले लीजिए। इसे तीन से चार पानी से वॉश कर लीजिए। उसके बाद गैस को ऑन करके पैन रख दीजिए या कढ़ाई, और इसके अंदर हम डालेंगे दो कप पानी। देखिए एक कप चावल में दो कप पानी, इसी के साथ स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच घी और अच्छे से मिला लेंगे। आप तेल भी यूज़ कर सकते हैं, पर घी से काफ़ी बढ़िया स्वाद आता है और खिले खिले बनते हैं।
अब ये वॉश किए हुए चावल डाल दें और चावल डालने के बाद इसे मिक्स कर लें और अब इसे आपको खुला ही पकाना है जब तक इसका पानी सूख जाए। पर बीच बीच में आपको इसे मिक्स भी करते रहना है ताकि नीचे से चावल चिपके ना। बस इसमें हल्का सा पानी रह जाएगा ना, तभी इसे हम ढककर पकाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तकरीबन पानी सूखने में चार से पाँच मिनट लगेंगे। हल्का सा पानी रह गया तो धीमी आंच पर ढककर इसे हम पाँच मिनट तक पका लेंगे। यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं और ये देख सकते हैं चावल बनकर तैयार है, कितने खिले खिले बने हैं। तो बस ये चावल तैयार है, चलिए अब बना लेते हैं मिर्ची का अचार। और ये मिर्ची का अचार रोटी पराठों के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। उसके लिए आपको ये हरी मिर्ची ले लेनी है। इसे पानी से अच्छे से वॉश करके कपड़े से पोंछ लेना है, बिल्कुल भी ये गीली नहीं होनी चाहिए। इसका डंठल निकाल कर बीच से काट कर इस तरह से टुकड़े कर लेने। अगर हरी मिर्ची छोटी है तो टुकड़े नहीं कीजिएगा, बस बीच से काट लीजिएगा। मेरी यहाँ पर हरी मिर्ची बड़ी है साइज़ में, तो इसलिए मैंने इस तरह से किया है। अब इसके अंदर हम आधी चम्मच नमक या फिर स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और दोनों को अच्छे से हरी मिर्ची के अंदर मिला लेंगे। जैसे कि मैंने आपको कहा, हरी मिर्ची बिल्कुल भी गीली नहीं होनी चाहिए, ड्राई होनी चाहिए। अब हम गैस को ऑन करेंगे, पैन रख देंगे, एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच सौंफ, आधी चम्मच जीरा, आधी चम्मच मेथी दाना। इन सभी को बिल्कुल लो फ्लेम पर यानी कि बिल्कुल धीमी आंच पर तीन से चार मिनट तक भूनना है। तेज़ आंच पर भुनेंगे तो ये जल सकता है, इसलिए बिल्कुल धीमी आंच पर भूनना है और जितना धीमी आंच पर भूनेंगे ना उतना ये टेस्टी लगेगा मिर्ची का अचार। देख सकते हैं सभी को भूनने के बाद इन सबको ना हमें मिक्सर जार में डाल देना और इसे ढककर हल्का सा दरदरा पीस लेना है। सारा दरदरा नहीं, बस हल्का सा दरदरा होना चाहिए। अब उसी पैन को फिर से रख देंगे। इसके अंदर हम आधी कटोरी सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल डाल देंगे और इसे हम गर्म होने देंगे। एकदम देख सकते हैं ये धुएंदार गर्म हो गया है। तो गैस को बंद कर लेंगे और हरी मिर्ची के अंदर एक चौथाई चम्मच कलौंजी डाल देंगे और ये तेल के अंदर आधी चम्मच जितनी हींग डाल देंगे। और ये जो हमने दरदरा मसाला पीस के रखा था पहले वो मिर्ची के अंदर वो डाल दे और ये गरम गरम तेल डाल दे। अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद ये अचार तैयार है। आप इसे तुरंत भी खा सकते हैं और इसे या तो फिर क्या कीजिए, एक बाउल में, बाउल बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए, इसमें ये डाल दीजिए, एकदम साफ ड्राई होना चाहिए और इसे ढक कर रख दीजिए दो दिन। दो दिन के बाद अचार को आप खा सकते हैं। ये इन दो दिन के बीच में आपको थोड़ा थोड़ा से मिक्स करते रहना है जब आपको टाइम मिले। और ये दो दिन के बाद अचार बनकर तैयार है। आप इसे काफ़ी लंबे समय तक रख सकते हैं। ये पराठे, थेपले, रोटी सभी के साथ बहुत अच्छा लगता है। चलिए बना लेते हैं गर्मा गर्म फूली फूली ये आटे की रोटियाँ जो और भी अच्छी लगती है। तो इसके लिए ना सबसे पहले हम आटा गूंदेंगे। एक बाउल में दो से तीन कटोरी गेहूँ का आटा, स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच तेल या फिर घी डाल सकते हैं आप। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालेंगे और आटा गूंदेंगे। तो जो रोटियों के लिए आटा होता है ना वो ना ही ज़्यादा सख्त होता है ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम सॉफ्ट आपको आटा गूंद लेना है। फिर थोड़ा सा तेल लगा कर आटे को अच्छे से मसल लेना है। मसलने के बाद फिर से हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसे ढककर हम पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। रेस्ट ज़रूर दीजिए, इससे क्या होता है ना रोटी और भी सॉफ्ट और अच्छी बनती है। जैसे ही दस मिनट हो जाए ना आटे को आपको फिर से अच्छे से मसल लेना है। एक छोटी सी लोई निकाल लेंगे, इसे अच्छे से मसल लेंगे। चकले पर रखकर सूखा गेहूँ का आटा छिड़क कर थोड़ा सा इसे बेल लेना है। उसके बाद थोड़ा तेल लगाकर इसे लपेट लेना है। फिर से ना सूखा गेहूँ का आटा दोनों तरफ लगाकर इसे बेलना है। ना ही ज़्यादा रोटी है ना मोटी बेले, ना ही ज़्यादा पतली, मीडियम बेल लें।
इसके लिए तवा मैंने पहले से ही गर्म करने रख दिया था, गर्म तवे पे डाले और रोटी को सेक ले। ज़्यादा मोटी भी नहीं होगी, ज़्यादा पतली भी नहीं होगी ना तो रोटी अच्छे से सिकेगी। देखिए अच्छे से फूल भी रही है। जैसे ही सिक जाए तो घी लगा सकते हैं, तेल या मक्खन। तैयार है ये बढ़िया सी रोटी और ये स्पेशल वेज थाली। देखिए सारी चीज़ें बहुत ही कम तेल और कम मसालों में बनी है और खाने में सभी चीज़ें बहुत ही टेस्टी लगती है, हेल्दी भी और टेस्टी भी है। तो बनाना तो बनता है इस थाली को, ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ आपको कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.